लो भैया, एकदम पप्पू बना दिया है।
शुक्रिया भैया। ठीक है भैया, अल्लाह हाफिज।
पैसे कौन देगा रे?
ओह हाँ पैसे। पैसे तो नहीं है मेरे पास।
क्या पैसे नहीं है? मुझे जरा ये बताओ, बाहर इधर कुछ कहीं लिखा हुआ है कि फ्री में कटिंग करवाओ? हैं?
देखो भाई, बाहर लिखा हुआ हो या ना लिखा हुआ हो, मैं जहां से कटिंग करवाता हूँ किसी को एक रुपया भी नहीं देता और तुम्हें भी नहीं दूंगा।
लेकिन हमने आज तक जिसकी भी कटिंग की है पैसे वसूल किए हैं हमने।
यार अब नहीं है पैसे तो मैं क्या करूं, जाने दो मुझे।
हेलो उस्ताद, मेरी मूछें तो सेट कर दो।
गुजर तेरी मुझे मैं बाद में सेट करूंगा, पहले मैं इसकी तबीयत सेट कर लूं। मेरे पैसे नहीं दे रहा, निकालो मेरे पैसे।
यार नहीं है पैसे। देखे ना गुजर साहब, अब नहीं है पैसे तो मैं क्या करूं?
क्या मतलब है तुम्हारा पैसे नहीं है? अबे इस भिखारी के पास अगर पैसे नहीं है तो इसको बाहर भीख मंगवा। अगर शाम तक ये पैसे नहीं देगा तो मुझे बताइयो, मैं इसकी टांगें तोड़ दूंगा। चल अब मेरी मूछें सेट कर दे।
आप बैठे हैं गुजर साहब, मैं इस हरामी को बिठा कर आता हूँ।
कहाँ लेके जा रहे हो?
चलो ये पकड़ और शाम तक पैसे पूरे करके देने हैं। पता नहीं कैसे कैसे भिखारी आ जाते हैं कटिंग करवाने।
अच्छे से बनाइयो मूछें।
जी जी गुजर साहब।
पैसे मेरे पास भी नहीं है।
चलो चलो कोई बात नहीं गुजर साहब, मैं उसी हरामी से वसूल करूंगा।
अगर नई को पैसे ना दिए तो गुज्जर मेरी टांगें तोड़ देगा। गुज्जर तो बहुत ही खतरनाक बंदा है। मुझे लगता है अब मुझे भीख ही मांगनी पड़ेगी, लेकिन इस हुलिये में मुझे भीख कौन देगा? अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो भैया, मेरा बाजू नहीं है। अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो भैया।
ले गुजर साहब, आपकी मूछें तैयार हो गई।
अगर कोई गाहक पैसे ना दे रहा हो तो मुझे बता दिया करो। शुक्रिया।
हसन।
जी उस्ताद।
जा देख कर आ, वो भिखारी बैठा है, कहीं भाग तो नहीं गया।
देखता हूँ।
ओहो भाई, क्या हुआ, क्यों भीख मांग रहे हो?
भैया मेरा एक बाजू नहीं है, इसीलिए भीख मांग रहा हूँ।
अच्छा तुम परेशान हो, अल्लाह खैर करेगा।
हाँ ओए, कितने पैसे बनते हैं तेरी कटिंग के?
सौ रुपया।
सौ रुपया? ये लो और ये भी रख लो, सौ रुपया तुम्हारी टिप। बहुत ही अच्छा कारोबार मिल गया है मुझको। ये पकड़ अपना कबाड़। और हाँ बात सुन, अपने लड़के को बोल के वहां झाड़ू मरवा दे। कल से मैं टाइम पे आ जाऊंगा और तुझे दो सौ रुपया डेली दूंगा, और वो भी बगैर कटिंग करवाए।
हसन मेरी बात सुनो, मैंने सोच लिया कल से दुकान तू संभालेगा और मैं संभालूंगा उस भिखारी वाला अड्डा, क्योंकि इस कारोबार में अंधी कमाई है।